Amaal is a Chhupa Rustam. मैंने मोहब्बत जो रियल सही मायने में की है वो एक ही बार हुआ।
मैं हूं Siddharth Kannan, एक ही सिट के जरा हटके, और मेरे साथ आज हैं तीन भाई, एक बड़ा भाई, एक छोटा भाई और सबसे छोटा भाई। बड़ा भाई Amaal Malik के लिए तालियां, फिर छोटा भाई Armaan Malik के लिए तालियां, और सीटी बजाते हुए सबसे छोटा नन्ना मुन्ना, the youngest man, Daboo Malik.
You can imagine जिस बाप का नाम Daboo Malik हो और उसके बेटों का नाम हो Amaal Malik, Armaan Malik, can you imagine? तो मैं सबसे छोटा हुआ ही ना।
एब्सोल्युटली। और तुम्हारे गोल मटोल चीक्स, तुम्हारे काले जुल्फे, तुम तो माने लिटरली पंद्रह साल के लौंडे लग रहे हो, है कि नहीं मेरे दोस्त?
डेफिनेटली वो मेरे से भी यंगर दिख रहे हैं अभी।
See, he just got up and went. My dog also like ये यही करते पूरा दिन. यार हैंडसम को लेके जाते हैं वॉक पे so that he can flirt with the girls because this boy is chick magnet. <laughs>
और ये हैंडसम के बारे में बता दो, ये क्या है, कौन है, बता दो।
Handsome is the newest addition to our family, and मुझे लगता है that since he's come, uh, our lives become really sorted, and he's been a blessing in disguise to this whole family.
ज़बरदस्त इश्क वाली बात है। मैं और Armaan एक एयरपोर्ट पे हैं। ऑडियंस को क्या है ना, actually Armaan Malik, Amaal Malik, Amaal Malik, Armaan Malik. Suddenly उस दिन मैं, जैसा आप कह रहे हो, मैं लौंडा लग रहा था, तो कट्टू ही बोले ये Armaan Malik है और ये Amaal Malik है, सब मेरे पीछे भाग गए। तो सडनली मैंने अपना पेट छुपा लिया, और हेलो हेलो, मैं भी अपना स्टाइल है बोलते हैं। फिर एक लड़का है, बोलते नहीं इनकी दाढ़ी, Amaal की तो दाढ़ी है, तो बोले नहीं ये नहीं है। They ran to Armaan again.
पर डब्बू तुम्हारा भी एक अलग परसोना है मेरे भाई, मैं तुम्हें बचपन से जानता हूं, तुमने जितनों को पटाया होगा ना, और किसी ने पटाया होगा ही नहीं। क्या बोल रहे हो मेरे भाई? हाँ <laughs> मम्मी बैठी है, इनके घर में इंटरव्यू चल रहा है यार।
No comments.
एल्डर, एल्डर बेटा है ना, एल्डर बेटा always has this thing you know about his dad के मेरे को एक दिन आया तो घर पे उसको पता चला मेरी इश्कबाजी के बारे में, तो suddenly we were all having, mom was here, everybody is around. तो अमल बोलता है डैड कुछ प्रॉब्लम है क्या आपको, बहुत ज़्यादा उछल रहे हो आप। मैंने कहा अभी what is this coming from? हाँ तो बोलते नहीं नहीं आप ठीक रहो, डैड बन के रहो घर में जब तक ठीक है, Amaal Armaan के पापा हो, carrying out legacy of the young Maliks you know, तो थोड़ा सा कंट्रोल में रहना। ये जो आपकी रोबिंग आई है ना, तो ज़रा ज़रा कंट्रोल में रखो। मैंने ठीक
तुमने माने एक्चुअली हड़का दिया अपने पिताजी को Amaal.
जब पिताजी बेटे वाले काम करेंगे तो फिर मैं क्या करूँगा? ऑल द थिंग्स मुझे लगता है जो यू नो एक यंग यंगस्टर को यूजुअली कहीं आपको आप घूम रहे हो कोई आपको बोलता है कि अरे लेट हो गया घर जाओ, ये बातें मैंने इनको बोली कि देखो चार घंटे मिले हैं, you can come back by two o'clock, after that the door will be shut. So I have done that to him.
You are kidding me. पर तुम तीनों में से कौन सबसे शरीफ है यार, बताओ?
सबसे शरीफ I think is Armaan Malik right here.
सच में खुद पर खुद कह रहा है कि सच में ये शरीफ है यार।
नहीं सच में शरीफ है, गुड बॉय गुड बॉय।
और सबसे बदमाश कौन है? <laughs> हुआ।
एक्चुअली ऐसा है नहीं, एक्चुअली ऐसा नहीं। Amaal is a Chhupa Rustam.
और अमल का एक चीज़ मैंने देखा है कि उसकी जो इश्कबाजी है, he is very categorically told me that's my personal life, don't even come you know one inch closer, radius में भी आना, बिकॉज इसकी डेफिनेटली uh, जो गर्लफ्रेंड्स जितनी भी रही हैं आज तक, सब मतलब एक नहीं, दस नहीं, पंद्रह नहीं, बीस नहीं, सब इसके आसपास ही घूमती थी। कोई भी मतलब ही ये तो दिखता था कि Armaan की फ़ैन फॉलोइंग है, Armaan के पीछे पागलपन है, बट जो रियल बोलते हैं ना कि जो रियल मीनिंग वाली जो गर्लफ्रेंड होती जो घूमने वाली जो आना चाहती थी, वो इसके पीछे घूमती थी। तो ऐसे से ये लगता बड़ा सीरियस है लेकिन लफड़ा है कुछ ना, एंड ये हर लड़की मुझे ऐसी लगती थी कि एकदम सीरियस गर्लफ्रेंड है।
माने कितनी होगी काउंट बता दे, सच्चे दिल से बता, तुम्हारे पिताजी की जवानी की कसम आज बता दे कितनी गर्लफ्रेंड्स रही हैं दोस्त। दिल से।
काउंट भुला दिया ओ, काउंट भुला दिया।
नहीं, पंद्रह, बीस, बारह, जेन्युइनली बोलना यार।
दस बारह रह चुकी है, ठीक है, टेन ट्वेल्व
और तुम्हारे?
मैं बताता नहीं हूँ,
अरे बोल तो दे, एक दो तीन क्या?
बहुत कम है क्योंकि मैं एक्चुअली फ्लर्ट ज़्यादा करता हूँ। I have not kept a girlfriend as of now. मतलब
माने जैसे एक पप्पी को रखते ना ऐसे, ये जैसे बैठा हुआ है इसका puppy, I have kept him. Daboo तेरा तो क्वार्टर सेंचुरी हो गया होगा आराम से, 25 या 50, हाफ सेंचुरी।
मेरा मेरा एक्चुअली देखा जाए तो I am sharing it with थोड़ा सा प्यार हुआ है, थोड़ा है बाकी, हम तो दिल दे ही चुके, बस तेरी हाँ है बाकी, थोड़ा सा तो थोड़ा सा प्यार हुआ है, बहुत है बाकी। अभी तो मुझे मोहब्बत करने की ज़िंदगी बहुत मिली है, अभी करने वाला हूँ मैं। शेर अच्छे से नहीं बोल सका अनु मलिक जैसा, sorry.
<laughs> Anu sir, we love you, you are the best, I am the best, I am the best. पर मुझे बताओ, जब तुम ये ऐसी ऐसी चीजें बोलते हो बदमाशों वाली, जैसे मेरे 20 गर्लफ्रेंड रहे हैं ये वो, तुम्हारी जो मोहतरमा है जो इतनी प्यारी गुड़िया टाइप से है ज्योति, वो तुम्हें डंडे गिटार के साथ मारती है कि नहीं?
आपको एक बात बताऊं, उनको उनका क्लियरली एक डायलॉग है, she just tell me I just know Daboo Malik too well, मैं उसकी पूरी पोजीशन जानती हूँ एंड what ये क्या कर सकता है लाइफ में वो भी जानती हूँ।
माने कुछ नहीं कर सकता। बोल बच्चा।
बिल्कुल बिल्कुल सही। She is like okay, whatever your dad, wherever he is, I don't care. I have got my sons, they are rocking it, they are doing a good job, let him go, घूमने दो। She is not an insecure woman ever, she is too boss.
अरे क्या बताओ, इतनी खूबसूरत है और डब्बू को ऐसी इतनी अच्छी लड़की मिल गई। इफेक्ट खुश नसीब हो तुम डब्बू।
Amal and Armaan uh, are blessed to have uh, Jyoti as their momager because I think as a brand she is a highly qualified and intelligent person. और मैं ये कहना चाहता हूँ कि they are lucky that as brands Amaal Malik and Armaan Malik, they have the best personal manager in house who is really rocking it for them. And uh, let the world know but that she is the woman.
क्या बात है, इसी बात पे ज्योति के लिए तालियां और एक गाना हम चारों की ओर से टू ज्योति जी हो जाए मॉम मेजर।
ਤੈਨੂੰ ਇਤਨਾ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਪਲ ਵਿੱਚ ਸੌ ਵਾਰ ਕਰਾਂ, तू जावे जे मैनू छड़ के मौत दा इंतजार करा। कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है, तुझ पे ही सांस आके रुके, मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके। कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है, तुझ पे ही सांस आके रुके, मैं तुझको कितना चाहता हूँ ये तू कभी सोच ना सके।
और ये डेडिकेटेड है to the woman of the house, mom major, जिन्होंने डब्बू को रखा हुआ है, kept Daboo, Jyoti.
इश्क एक्चुअली है और मैंने मोहब्बत जो रियल सही मायने में की है वो एक ही बार हुआ और वो ज्योति से हुआ और आज तक वो बरकरार है। सो, इससे पहले कि anybody get any ideas, I am a one woman man and I have dedicated my entire life to this woman with all my heart and all my love.
But you know what, I have noticed one thing, ठीक है, हम लोग तफरी तो करते रहते हैं, जब तुम्हारे घर में आता हूँ मुझे माहौल बहुत प्यारा लगता है यार, एवरीवन स्माइलिंग, एवरीवन जोकिंग वगैरह वगैरह। Tell me, does that have to do because you have a stable wife? Does that play a big part in your life, भाई?
Absolutely. एक बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट मुझे मेरी वाइफ से मिला था। One day she was watching a film called Life is Beautiful, and अगर आपने देखी है वो picture, लाइफ इज ब्यूटीफुल में वो जो कैरेक्टर था वो बोल, पिक्चर ख़त्म होने के बाद she started crying.
Of course, of course, यार।
She said कि you know 10-12 साल 15 साल जब हमारे पास बहुत डिफिकल्ट टाइम्स थे या there was lot of silence and there was nobody calling you, nobody ringing you, nobody wanting you to be invited, still you were so happy. मतलब I used to be amazed कि किसी ना किसी कोई फेक बहाने से कोई पार्टी हो जाती थी, कोई सेलिब्रेशन हो जाती थी, किसी तरह भी अपने बच्चों को बोलते थे अरे मैं तेरे लिए ये टॉय लेके आ गया हूँ या तेरे लिए गिटार लेके आ गया हूँ, और ऐसा लगता था कि every single day and to manage that for 365 days multiplied into 10 and create a celebration. तो she broke down. तो she was saying कि I think somewhere from there, though I knew the real world was actually very scary and there was things really not happening and it was very difficult times for all the, both the kids and the father, which nobody believes. You know, क्या होता था कभी-कभी परसेप्शन मेरे चेहरे से ऐसा लगता है कि you know everything is hunky dory and, and the real life is so scary that you're really in the down in the dumps. And उस ज़माने में भी I used to keep my kids happy and they never realized what was really.
We used to always look forward to कि, uh, कल क्या होने वाला है, एक्साइटमेंट लाइफ में, क्योंकि हम कभी-कभी ऐसे ही रैंडम कभी भी ट्रिप्स यूज्ड टू से चलो न्यूजीलैंड चलते या चलो, uh, you know यूएस चलते, तो ऐसे, uh, just to see a dad so happy even when you know everything is not going right और in his favour, uh, it used to give us confidence कि हमें भी और कुछ करना है and you have to make him happy. So I think that was
क्या बात है, I have always seen him very jovial.
तुम बताओ मेरे लाल।
But on this topic, I would like to say that even though he used to not show it to us, I as, as I was very close to him, so I always knew कि ये आदमी सिर्फ छुपा रहा है, like he's just killing it for us, you know, not letting us know. But I know because I'm very close to my father, and uh, whatever I am, wherever little I've reached in two years of my career as a composer, that whole angst, that fire ki kuch karna hai, came from him.
But I'll tell you very frankly कि एक फादर के लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होती है कि जैसे हमारी सरदार मलिक, अनु मलिक और Daboo Malik की जो लेगेसी है, मेरे हिसाब से as a objective judgement, Amaal is a talent which directly connects connects to my father.
Wow.
And the talent that of Sardar Malik साहब, जो टैलेंट का जो कोर था, जब भी ये किसी गाने का अंतरा बनाता है, whenever he sits down and really takes the song, you know कि मुखड़े सब हिट बनाते हैं, but here is a boy, whenever I watched him play something, he used to either get frustrated with the piano and go away, or within 15-20 minutes come up with a tune which I used to say, how is it possible? You know, and inspired, he doesn't want to be a factory. He is a person which, which is completely focused कि मुझे अपना काम करना है, चाहे कितना कम मिले, मुझे अच्छा काम करना है, और मेरे दादा के लिए जो मैंने लेगेसी छोड़नी है वो ये होनी चाहिए लोग बोले कि हाँ, सरदार मलिक का ग्रैंडसन Amaal Malik था जिसने ये काम किया, ये इसकी फिराक है। This is his madness. This is what I also feel. I also, when I look at him, I feel intimidated. This is the first time a father is putting it on everybody that I feel intimidated by my son's real talent, and I thank God for that.
Har bar, uh, I think uh, the the eldest son of the family is so close to the father that kahin na kahin, even without him speaking to you, you read what he's feeling, how he feels rejected.
Yeah, he's a devil. That way he's a devil. It's amazing. It's amazing. I'm telling it is like that कि I'm, मैं वहाँ पे बैठा हूँ और कुछ सोच रहा हूँ, तो he will come to me, अच्छा वो आपको चाहिए क्या? मैंने बोला नहीं, मैंने बात नहीं की। मतलब जैसे कि एक बार इसके मन में आ गया कि मेरे डैड को मर्सिडीज़ चाहिए, 25 साल से, नो, he always keeps on, मैं मर्सिडीज़ लेने जा रहा हूँ, मैं मर्सिडीज़ लेने जा रहा हूँ, मर्सिडीज़ आती नहीं थी कभी। एक दिन suddenly he called me down and he said, dad down नीचे आपकी परी खड़ी है। मैं सोचा यार कौन सी, पता नहीं अब परी आ गई है।
एक और girlfriend, हाँ?
<laughs> And you know I have my white Mercedes waiting for me with red ribbon and all that, and it is Amaal's gift to me. This is it.
And the, and the most funniest thing is कि <laughs> when you call him after three days, I said, Dad, where are you? I'm in the Mercedes. I was like, no, where are you? <laughs> I said, no, I'm in the Mercedes. He never said Juhu, Bandra, town. Where are you, Mercedes? So for that excitement, I was like, I have to do something. Kyunki as, as a son, it's not, it's not something that I'm uh, unhappy about. But I think it was very important uh, for him to, at least when he told me that, when I went to him and I told him, you know, I, I know music, I can do something. If you feel I should be doing something, so just tell me, मैं कर लूँगा. That's when he told me कि now is the time you should get out into the world, learn, accumulate all the knowledge, and then when you feel you're prepared, come as a composer. I think those 16 to 23 mein I've worked with the biggest composers, done assisting jobs for so many people. So I think all of that was for this final dream to just take it to my parents.
And we should not forget that the ultimate dream of Amal and me, both of us as people and who went to the industry, who to take it to a promising level as a singer is Armaan. You know, Armaan is not right.
क्या बात है, मेरे छोटे भाई के लिए भी तालियां यार, लव you brother, क्या बात है। हाँ
मैं वही रोक रहा था कि कब मेरे लिए कोई डायलॉग होगा।
हाँ, और उसकी नजरें भी ऐसे घूम रही थी, हाँ इसकी भी नजरें मेरे बारे में तो बोलो। हाँ
नहीं, एक वेम्बली एक ऐसी जगह है जहाँ पे it is the Mecca of any performer. मैं अपनी आंखों से एक छोटे से बच्चे को, 20 साल के, 21 साल के बच्चे को एक 3000 पैक्ड ऑडियंस के अंदर, वेम्बली एरेना के अंदर एक लड़के को सिंगल हैंडेडली ढाई घंटा मैंने परफॉर्म करते हुए देखा। और वो एक एलिमेंट मेरी और अमल की प्यास थी कि जब भी हम लोग स्टेज पे देखें तो एक तो कोई आदमी हमारी फैमिली का हो जो एक पूरे ऑडियंस को एज अ singer दिखा सके। एज अ फादर इससे बड़ी खुशी हो नहीं सकती कि एक ही समय पे एक ही रंगमंच पर बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड Amaal Malik को मिलता है और बेस्ट singer का R D Burman award filmfare मेरे दूसरे को बेटे मिलता है। तो एक फादर के लिए मुझे लगता है इससे बड़ी रिडेम्पशन, इससे बड़ी सक्सेस स्टोरी हो ही नहीं सकती। बिकॉज पैसे से तुलना नहीं करना चाहता मैं इस चीज़ की। जब एंटायर इंडस्ट्री वहाँ पे थी, सलमान खान, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन और दुनिया के सारे लोग वहाँ पे थे जिन्होंने Daboo Malik को ऐसे देखा है कि हाँ कोई है, जितने भी बड़े लोग हैं इस इंडस्ट्री के अंदर कि हाँ ये भी कोई है, मतलब किसी का भाई है, किसी का बेटा है। लेकिन पहली बार मुझे इस चीज़ का फ़ख्र हुआ कि नहीं, मेरे जेनेटिक्स से या मेरा जिसको मैं कहता हूँ वो जाकर जब मेरे हाथ में दो अवार्ड आए, आपको पता है जोक, वो दोनों filmfare award जब मेरे हाथ में थे, इनको फोटो सेशन करनी थी, तो द फोटोग्राफर वाज सेइंग कि जाके वो अवार्ड ले आओ, हमको फोटो करनी है। तो ये दोनों मेरे पास आए and I was not ready to leave the Filmfare, तो because it was like impossible कि एक्चुअली मेरे को फील ही हो रहा था कि ऐसा हो रहा है क्या। और um, एक happy father, I am not a frustrated father. अगर आप देखो कि मैं अपने बच्चों को एक यूटिलाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए नहीं कर रहा कि मुझे लेट मी आ मी मैं भी आ गया, मुझे तो उसका इंटरेस्ट ही नहीं है। मेरे को तो वो जो ग्रेटिफिकेशन मिली है कि मेरे बच्चों ने वो कर दिया जो मेरे दिल के अंदर इतने सालों से था। मैं हमेशा ऐसा सोचता था मैं हिला दूंगा गाना गा के, वो हुआ नहीं, अम-, अ, Armaan आया उसने कर दिया। मैं हमेशा सोचता था कि मैं ऐसा साउंड प्रोड्यूस करूं जो दुनिया में सूरज डूबा जैसा गाना बना सकूं लाइफ के अंदर। वो ड्रीम ही करता रहा थोड़ा सा प्यार बनाने के बाद। क-, वो कभी ऐसा यू नो, या तो मेरी म्यूजिकलिटी की वीकनेस थी या कुछ था। And suddenly Amaal comes and he opens a Pandora's box of production. मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि मेरे बेटे Amaal Malik ने और Armaan Malik ने मेरी दबी हुई ख्वाहिशें जो 30-35 साल तक मैं दबाता रहा और ज़िंदगी में अपने आप को झूठ तरीके से हंसता रहा, वो फुलफिल हो गई। So I am the happiest father in this world and it doesn't matter to me where we go from here, they have just done it for me.
क्या बात है, तालियां यार, वाह वाह।